Hey everyone, I am Neha. Welcome to our YouTube channel Exam Topper. So student, आज का हमारा टॉपिक है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2021 और ये करंट का काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम के लिए for NTPC, group D, SSC GD, UP police, ASI, UPSI यानी सभी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे, याद रखिएगा। तो वीडियो देखते रहिए आप लोग लास्ट तक और कितने क्वेश्चन करेक्ट कर पाते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। PDF के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, जिसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। और हाँ, कई लोग बोल रहे हैं कि मैम जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है वो काम नहीं कर रही है, तो आप एक काम कीजिए, टेलीग्राम पर सर्च कीजिए Exam Topper, तो आपको चैनल ईजीली मिल जाएगा। ओके, तो चलिए करते हैं क्लास को स्टार्ट। और सबसे पहले हम दादा साहेब फाल्के पुरस्कार के बारे में कुछ जान लेते हैं, कुछ फैक्ट जो इम्पोर्टेंट है। देखिए, ये जो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार है ये भारत सरकार की ओर से दिया जाने वाला एक वार्षिक पुरस्कार है, जो कि किसी विशेष व्यक्ति को भारतीय सिनेमा में उसके आजीवन योगदान के लिए दिया जाता है। यदि मैं इसकी शुरुआत की बात करूं तो 1969 को दादा साहेब फाल्के पुरस्कार की शुरुआत की गई थी और जो पहला पुरस्कार है यानी कि जो पहला दादा साहेब फाल्के पुरस्कार है वो देविका रानी चौधरी को दिया गया था। इसमें पुरस्कार के तौर पर क्या दिया जाता है, तो वर्तमान की यदि मैं बात करूं तो इसमें जो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार है, पुरस्कार के तौर पर 10 लाख रुपए स्वर्ण कमल जो है दिया जाता है। और ये जो पुरस्कार है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार, ये सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के द्वारा दिया जाता है और वर्तमान में सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय जो है वो प्रकाश जावड़ेकर जी के पास है, याद रखिएगा। तो चलिए करते हैं क्लास को स्टार्ट और देखेंगे फर्स्ट क्वेश्चन, इक्यावनवा दादा साहेब फाल्के पुरस्कार ये किसको दिया गया है, तो ये दिया गया है रजनीकांत को। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। और इन्हें साउथ का भगवान कहा जाता है, है ना। तो right answer option number C होगा, रजनीकांत को इक्यावनवा दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया गया है, दिया गया है, अभी दिया नहीं गया है, अनाउंसमेंट की गई है। तो इनको ये जो पुरस्कार है 3 मई 2021 को दे दिया जाएगा। और रजनीकांत की यदि मैं बात करूं तो इनका जो नाम है वो है शिवाजी राव गायकवाड़, जिनका जन्म 12 दिसंबर 1950 को हुआ था बेंगलुरु में, यानी कर्नाटक राज्य में, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दादा साहेब फाल्के का पूरा नाम क्या था? तो धुंडीराज गोविंद फाल्के जो है ये इनका पूरा नाम था दादा साहेब फाल्के का। Right answer option number D हो जाएगा। देखिए, ये जो दादा साहेब फाल्के थे इनको भारतीय फिल्म उद्योग का यानी बॉलीवुड का पितामह कहा जाता है। इनके जन्म की यदि बात की जाए तो 30 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तर को, सॉरी, तीस अप्रैल 1870 को इनका जन्म हुआ था और मृत्यु की यदि बात करें तो 1940 को इनकी डेथ हो गई थी। देखिए, इन्हीं के द्वारा पहली मूक फिल्म जो थी आ, राजा हरिश्चंद्र, इन्हीं के द्वारा बनाई गई थी 1912 में। और जो पहली बोलती फिल्म थी आलम आरा, वो भी इन्हीं के द्वारा बनाई गई थी 1931 में, याद रख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। भारत में फिल्म व सिनेमा जगत का सर्वोच्च सम्मान कौन सा है? तो वो है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, भारतीय सिनेमा का पितामह किसे कहा जाता है? तो अभी मैंने आपको बताया दादा साहेब फाल्के को भारतीय सिनेमा का पितामह कहा जाता है। Right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? तो ये भी मैं आपको बता चुकी हूँ, 1969 में इसकी शुरुआत हुई थी और सबसे पहले ये जो पुरस्कार है ये देविका रानी को दिया गया था, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किसको दिया गया था? तो अभी आपको बताया देविका रानी को, option number A. Next question है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार को किस मंत्रालय के द्वारा दिया जाता है? तो ये भी आपको बता चुकी हूँ, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के द्वारा दिया जाता है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार को। और वर्तमान में सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय जो है वो प्रकाश जावड़ेकर जी के पास है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2021 का Dada Saheb Phalke international film festival पुरस्कार किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है दीपिका पादुकोण और अक्षय कुमार, यानी कि इन दोनों को दिया गया है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, याद रख लीजिएगा, इनको फीमेल में और इनको मेल में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है 2021 में इक्यावनवा दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किस वर्ष के लिए दिया गया है? तो ये दिया गया है वर्ष 2019 के लिए। राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार में पुरस्कार के तौर पर क्या दिया जाता है? तो ये भी आपको बता चुकी हूँ, पुरस्कार के तौर पर एक स्वर्ण कमल दिया जाता है, यानी कि गोल्डन लोटस दिया जाता है, और 10 लाख रुपए नगद धनराशि दी जाती है, यानी कैश दिया जाता है, और एक शॉल दी जाती है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मरणोपरांत दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित होने वाला पहला व्यक्ति कौन था? तो राइट आंसर देखिए यहाँ पर हो जाएगा पृथ्वीराज कपूर। ये जो है मरणोपरांत दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित होने वाले पहले व्यक्ति थे। और पृथ्वीराज कपूर ने जो अपना करियर है वो मूक फिल्मों में जो है शुरू किया था, यानी कि जो साइलेंट मूवी होती थी उनमें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। ओ सॉरी, इतने ही क्वेश्चन थे, यानी कि टोटल 11 क्वेश्चन थे यहाँ पर। तो हाँ, तो क्वेश्चन है भारत की पहली मूक फिल्म कौन सी थी? तो ये मैं आपको बता चुकी हूँ, राजा हरिश्चंद्र जो थी ये भारत की पहली मूक फिल्म थी जो कि दादा साहेब फाल्के के द्वारा बनाई गई थी, याद रखिएगा 1912 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत की पहली बोलती फिल्म कौन सी थी? तो ये थी आलम आरा, ये भी दादा साहेब फाल्के के द्वारा बनाई गई थी नाइनटीन नाइनटीन थर्टी वन में। अब देखिए सबसे जो पहला दादा साहेब फाल्के पुरस्कार था वो दिया गया था देविका रानी को। अगर मैं देविका रानी की बात करूं तो इनका जन्म हुआ था आंध्र प्रदेश में, यानी वर्तमान आंध्र प्रदेश में 30 मार्च 1908 को, और इनकी जो डेथ है वो 8 मार्च 1944 को, सॉरी उन्नीस सौ चौरानवे को हो गई थी, याद रखिएगा। चलिए टोटल क्वेश्चन मैंने आपको 13 कराए हैं, ओके, और ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है 2021 का, करंट का टॉपिक है, तो आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें यदि वीडियो अच्छी लगी है, और कोई भी न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। टॉपिक मुझे सजेस्ट करते रहिए। मैं आपको मिलती हूँ नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you.